आज मैं इस डिज़ाइन को बता रही हूँ। ये टू के मल्टीपल में फंदा लेना है इसमें और एक फंदा एक्स्ट्रा लेना है इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। और इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो बताती हूँ कैसे बनेगा। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए टू के मल्टीपल में फंदा लेना है और एक एक्स्ट्रा लेना है। अब इसको स्टार्ट कैसे करना है बॉर्डर के बाद ये बताती हूँ। तो सबसे पहले एक फंदा बुनना है, पहला फंदा को बुनना है सीधा और दूसरा फंदा को उतार लेना है इसी डायरेक्शन में ऐसे। फिर एक फंदा बुनना है और एक फंदा उतार लेना है, फिर एक फंदा बुनना है, सीधा बुनना है और ये एक फंदा उतारना है, फिर एक फंदा सीधा बुनना है। ये पहला सिलाई ऐसे ही करना पूरा, ये फ़र्स्ट रो इस तरह से कंप्लीट करना है। एक फंदा को सीधा बुनना है और एक फंदा उतारना है इस तरह से। ये एक फंदा उतारना है और इस तरह से एक फंदा को बुन लेना है। ये फर्स्ट रो इस तरह से कंप्लीट करना है। तो मैं ये पूरा रो यहाँ तक कंप्लीट कर ले रही हूँ। एक फंदा बुन के और एक फंदा अगला फंदा उतारना है। जैसे ये फंदा बुन लिए, फिर एक फंदा उतारे, फिर एक फंदा बुन लिए, फिर एक फंदा उतारे, सीधा ही बुनना है। तो मैं ये कंप्लीट कर ले रही हूँ। तो इस तरह से ये लास्ट का फंदा बुनाएगा, ये फंदा उतर गया है, अब ये फंदा बुनाएगा। तो एक फंदा एक्स्ट्रा लेने से है कि दोनों साइड में सेम टू सेम रहेगा। जैसे यहाँ फर्स्ट फंदा बुने, सेकंड उतारे, तो उसी तरह से यहाँ लास्ट का भी बुना हुआ रहेगा। इस तरह से ये फर्स्ट रो में इस तरह से करना है, एक बुनना है पहला फंदा और दूसरा उतारना है। सेकंड रो में इसमें उल्टा बुनना है पूरा, लेकिन जो उतारा हुआ फंदा है उसको उतार लेना है, जो बुना हुआ है उसको उल्टा बुनना है। इस तरह से उल्टा बुन लिए और ये उतारा हुआ है इसको उतार लेना है और सारा बुना हुआ को उल्टा बुनना है। फिर उतारा हुआ ऐसे उतार लेना है, फिर बुनना है, फिर उतारना है, फिर बुनना है, उल्टा बुनते जाना है। जो उतारा हुआ उसको उतार लेना है और जो बुना हुआ उसको उल्टा बुन लेना है। तो ये सेकंड रो में इस तरह से करना है कि जो फंदा उतारा हुआ उतार लिए और फिर ये बुना हुआ को उल्टा बुनना है। इस तरह से सेकंड रो कंप्लीट करना है। तो इस तरह से मैं सेकंड रो को कंप्लीट कर ले रही हूँ। तो इस तरह से सेकंड रो कंप्लीट हो गया। थर्ड रो में इसमें थर्ड रो बनाना है तो एक उल्टा एक सीधा बनेगा। तो पहला फंदा जो है ये उल्टा बनेगा, जो उतारा हुआ फंदा है वो सीधा बनेगा। तो पहला जो ये फंदा है ये उल्टा बनेगा, जो बुना हुआ था वो उल्टा बनेगा, जो उतारा हुआ था वो सीधा बनेगा। तो पहला फंदा उल्टा बुनने के बाद इस तरह से सीधा बुना गया उतारा हुआ, फिर उल्टा बुनेगा, यानी एक उल्टा एक सीधा इस तरह से बनता जाएगा। सारा सिलाई इस तरह से बनाना है। पहला फंदा उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा, तो उल्टा इसमें वही फंदा बन रहा है जो बुना हुआ था, जो उतारा हुआ था वो सीधा बन रहा है। इस तरह से बुना हुआ उल्टा बुनाया और ये उतारा हुआ फंदा है तो ये सीधा बुनाएगा। एक उल्टा एक सीधा पूरा सिलाई इस तरह से बनाना है। पहला फंदा उल्टा जैसे यहाँ बनाए, फिर सीधा बना, फिर उल्टा, फिर सीधा। तो सीधा वही फंदा बन रहा है जो उतारा हुआ है। तो इस तरह से एक उल्टा एक सीधा बनाते चले जाना है। ये पूरा रो, थर्ड रो इसी तरह से कंप्लीट करना है। डिजाइन बहुत ही आसान है। और फिर इस तरह से मैं ये पूरा रो कंप्लीट कर ले रही हूँ। उतारा हुआ फंदा है उसको सीधा बुन लिए और ये फंदा बुना हुआ को उल्टा, यानी एक उल्टा और एक सीधा। तो इस तरह से मैं कंप्लीट कर ले रही हूँ। एक उल्टा एक सीधा, यहाँ से उल्टा से स्टार्ट की हूँ तो पहला उल्टा, फिर सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा, इस तरह से बनाना है। ये थर्ड रो में करना है। तो इस तरह से एंड पे पहुँची हूँ। ये ये फंदा बुना हुआ है, ये फंदा उतारा हुआ है, तो बुना हुआ को उल्टा बुन लेना है इस तरह से, और उतारा हुआ इस तरह से उल्टा बनाना है, यानी एक उल्टा और एक सीधा बनाते चले जाना है। ये उतारा हुआ था, इसको सीधा बना लिए और ये फिर उसके बाद उल्टा से कंप्लीट हो जाएगा। ये थर्ड रो में हो गया, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा। अब फोर्थ रो पूरा उल्टा बुनाएगा। फोर्थ रो को पूरा उल्टा बुनना है, पूरा फंदा, सारा फंदा इसमें उल्टा बनाएगा, बुना हुआ और बिना बुना हुआ सब उल्टा बुनाएगा इस तरह से, ऐसे सारा फंदा उल्टा बुना गया। ये फोर्थ रो में करना है इस तरह से। तो मैं फोर्थ रो कंप्लीट कर ले रही हूँ। ये फिफ्थ रो में अब क्या करना है, जो उतारा हुआ फंदा था उसको बुनना है और जो बुना हुआ था उसको उतारना है। तो पहले तो दो फंदा को सीधा बुन लेना है इस तरह से, दो फंदा पहला सीधा बुनाएगा, उसके बाद ये जो है ये फंदा को उतारना है। दो फंदा बुनने के बाद उतारना, दो फंदा सीधा बुने उतारे, फिर अब कंटिन्यू हो जाएगा, एक बुनाएगा और एक उतरेगा, तो यहाँ से डिजाइन सेट हो जाता है इस तरह से, एक बुनाया एक उतरा, वो अपने आप सेट हो जाएगा। सिर्फ यहाँ पे दो फंदा सीधा बनाना है, तो ये डिजाइन यहाँ पे सेट हो जाता है इस तरह से, एक बुनाएगा एक उतरेगा। फिफ्थ रो पूरा वैसे ही करना है, एक बुनना है एक उतारना है, सिर्फ यहाँ पर सेट करना है डिजाइन को। फिर प्रोसेस सेम रहेगा उसी तरह से, सिर्फ फंदा यहाँ पे सेट कर लेना है। फिर एक बुनना एक उतारना है, ये पूरा रो ऐसे ही बनेगा, एक बुनाएगा एक उतरेगा। तो जो फंदा उतरता है वो बुनाया हुआ फंदा उतरता है और जो हम लोग पिछले बार उतारे थे उसको बुन ले रहे हैं। तो यहाँ पे सेट करने से फिर सेट हो जाता है।
जैसे यहाँ दो फंदा हम यहाँ पे बुन लिए सीधा, उसके बाद एक फंदा उतारे, फिर एक फंदा बुने, एक फंदा उतारे, एक फंदा बुने, इस तरह से यहाँ पे अब करते चले जाना है। ये रो पूरा इस तरह से एक उतारना है, एक बुनना है, एक उतारना है, एक बुनना है, सीधा ही बुनना है सब और जो बुनाएगा वो सीधा बुनाएगा। तो ये फिफ्थ रो ऐसे बनाना है। तो इस तरह से एंड में भी दो फंदा बचेगा, सीधा बुन लेना। ये फंदा को उतार लिए हैं तो इसके बाद दो फंदा जो है वो दोनों को सीधा बुन देना है इस तरह से। फिफ्थ रो में ऐसे करना है। इधर भी दो फंदा सीधा बुने, उसके बाद शुरू किए हैं उतारना उसी तरह से। अब सिक्स सिक्स्थ रो में क्या है, जो बुना हुआ है उसको उल्टा बुनना है और जो उतारा हुआ है उसको उतार लेना। जैसे ये दो फंदा सीधा बुने थे उधर से, ये दो फंदा उल्टा बुना गया, जो उतारा हुआ है उसको उतार लेना है और उसके बाद एक एक बुना गया, एक उतर गया, इस तरह से, लेकिन उल्टा बुनना है। इस तरह से उतारना है, फिर बुनना है, उतारना है, फिर बुनना है, इस तरह से करना है। इस तरह से ये उतार लिए, फिर बुन लिए। जो बुनाएगा वही फंदा जो उधर से बुना हुआ है और उसको उल्टा बुनना है, इसका ध्यान रखना है। उतारा हुआ उतार लेना है और बुना हुआ को उल्टा बुनना है। इस तरह से एक फंदा उतरेगा, एक फंदा बुनाएगा उल्टा, इस तरह से कर लेना। ये पूरा सिलाई सिक्स्थ रो इस तरह से एंड पे पहुंच गए हैं। जो ये उतारा हुआ है इसको उतार लेना है और फिर बुना हुआ को बुन लेना है उल्टा, फिर ये उतारा हुआ उतार लेना है और बुना हुआ को बुन लेना है। ये दो फंदा लास्ट का उल्टा बुनाएगा। ये सिक्स्थ रो में ऐसे हो गया। सेवेंथ रो में एक उल्टा एक सीधा बनता है। सीधा वही फंदा बनेगा जो उतारा हुआ, तो ये फंदा उतारा हुआ है, ये फंदा उतारा हुआ है तो ये सीधा बनेगा, तो इसका मतलब ये उल्टा बनेगा, तो फिर ये सीधा बनेगा। तो ये सीधा हो गया, पहला फंदा सीधा बुन लिए इस तरह से, फिर दूसरा फंदा को उल्टा बुन लिए ऐसे, फिर उसके बाद धागा पीछे किए, ये जो उतारा हुआ फंदा है ये सीधा बुनना है। अब यहाँ से फिर सेट हो जाता है, फिर एक उल्टा एक सीधा इस तरह से हो जाएगा अपने आप। उतारा हुआ फंदा को सीधा बुनना है इस तरह से, ये इस तरह से करना है। जो बुना हुआ है उसको उल्टा बुनना है और उतारा हुआ फंदा को सीधा बुनना है। तो पहला फंदा यहाँ पे सीधा बुने, फिर दूसरा उल्टा बुने, फिर तीसरा यहाँ पे सीधा बुने। यहाँ के बाद फिर सेट हो जाता है, जैसे ये सीधा बुने, फिर ये उल्टा, फिर ये सीधा, फिर ये उल्टा, फिर ये सीधा, इसके बाद फंदा यहाँ पे सेट हो जाता है। एक फंदा एक एक उल्टा और एक सीधा से ऐसे सेट हो जाता है। उतारा हुआ को सीधा बुनना है, ये ध्यान रखना है। तो इस तरह से सेवेंथ रो में करना है, ये उतारा हुआ को फंदा को सीधा बुनना है और ये बुना हुआ फंदा को इस तरह से उल्टा बुनना है, उतारा हुआ को सीधा बुनना है। तो एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा, इस तरह से ये सेवेंथ रो पूरा ऐसे जाएगा इस तरह से।
बस स्टार्टिंग में सेट करना है और ये ध्यान रखना है कि जो उतारा हुआ फंदा है उसको सीधा बुनना है इस तरह से। तो इस तरह से मैं ये पूरा सिलाई सेवन्थ रो कंप्लीट कर ले रही हूँ। फिर एट्थ रो में बताती हूँ क्या करना होगा। इस तरह से करना है, बुनते जाना है सेवन्थ रो को, एक उल्टा एक सीधा, लेकिन जो सीधा बुनाएगा वो उतारा हुआ फंदा होना चाहिए। इस तरह से बुनते जाना है। तो इस तरह से ये सेवन्थ रो कंप्लीट हो गया। एट रो पूरा जो है उल्टा बुनाएगा, एट रो पूरा उल्टा बनाएगा और इन्हीं आठ सिलाई को रिपीट करते हुए डिजाइन को आगे बढ़ाते जाना है। इस तरह से एट रो, जो एट्थ रो है वो पूरा उल्टा बुनाएगा इस तरह से। इस तरह से एट रो को पूरा उल्टा बुन लेना है। तो इस तरह से आठ सिलाई कंप्लीट कर लिए। ये आठ सिलाई में डिजाइन कंप्लीट हो जाता है और इन्हीं आठ सिलाई को रिपीट करते जाना है। तो इस तरह से बनता जाएगा डिजाइन।